नमस्कार दोस्तों, all टी taiyari channel में आप सभी साथियों का फिर से एक बार स्वागत है। लगातार मैं कह रहा हूं कि डिजिटल जो हाजिरी है वो कहीं से भी सक्सेस नहीं है। आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर शिक्षकों की डिजिटल हाजिरी पर रोक लगी, सरकार ने अगले आदेशों तक टाला निर्णय, कमेटी का किया गठन। कहीं से भी ऑनलाइन हाजिरी संभव नहीं है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि छात्रों को गुणवत्ता परक शिक्षा देने में शिक्षकों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। अच्छी शिक्षा दिए बगैर प्रधानमंत्री के दो हज़ार सैंतालीस में विकसित भारत के लक्ष्य को प्राप्त नहीं किया जा सकता। योगी आदित्यनाथ। मुख्यमंत्री ने किया हस्तक्षेप, अधिकारियों को दिए निर्देश। मुख्य सचिव ने की शिक्षक संगठनों से मुलाकात, आदेश निरस्त करने की मांग। अब देखिए, इसी प्रकार से अभी बिहार में ऑनलाइन हाजिरी लिया जा रहा है, लेकिन आपको ये बात भी मालूम होना चाहिए कि इस ऑनलाइन हाजिरी से कोई वेतन नहीं बनने वाला है। लेकिन कई जगह के जिला शिक्षा पदाधिकारी अपना दिखा रहे हैं, लेटर निकाल रहे हैं, हाजिरी काट रहे हैं, वेतन काटने की धमकी दे रहे हैं, लेकिन ये कहीं से भी सक्सेस नहीं होगा, सफल कहीं से भी नहीं होने वाला है। माननीय मुख्यमंत्री आ, आप सभी के सामने में कह दिए हैं कि छात्रों को यदि गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देना है या उनको गुणवत्तापूर्ण गुण गुणवत्ता परक बनाना है तो उसमें शिक्षकों की अहम भूमिका है। ये ज़बरदस्ती कुछ नहीं होने वाला है, जल्दीबाजी में कुछ भी नहीं होने वाला है। तो बिहार में भी इस प्रकार से माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार को हस्तक्षेप करना चाहिए। पहले माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार ने कहा था कि 10 से 4 विद्यालय का संचालन किया जाएगा, लेकिन आज तक हुआ? जैसे लगता है कि माननीय मंत्री जी का कोई बात ही नहीं सुन रहा हो। अब तो यहाँ पर उनको हस्तक्षेप करना ही होगा। ऑनलाइन हाजिरी को लेकर के यूपी में फैसला लिया गया, कोई ऑनलाइन हाजिरी नहीं लिया जाएगा, जो आदेश था उसको निरस्त कर दिया गया। शिक्षक संगठनों से वार्ता हुई, ये सब अच्छी पहल है। मुख्यमंत्री ने इसमें हस्तक्षेप किया, अधिकारियों से बात की है। इसी प्रकार अब बिहार में भी होना चाहिए और जैसे पहले चल रहा था वैसे चलने देना चाहिए। हाँ ठीक है, औचक निरीक्षण किया जाए, स्थानांतरण किया जाए, ऐच्छिक स्थानांतरण किया जाए, उससे क्या होगा कि अपने हिसाब से यदि शिक्षक रहेंगे तो विद्यालय जाने में कहीं से भी देरी भी नहीं करेंगे, ससमय विद्यालय में उपस्थित होंगे, बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देंगे। तो ये बड़ी अपडेट, अच्छी खबर इसी प्रकार बिहार में भी होगा। आप सभी एकजुट रहिए शिक्षक, तभी संभव है। एकजुट नहीं रहिएगा तो कुछ भी संभव नहीं होगा, ये बात मैं बार बार कह रहा हूं आप सभी से। अभी तक यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन की बटन जरूर दबा लीजिएगा।